ये भागवतम का पांचवा स्कंद नारद मुनि जो है वेदव्यास जी को क्या आदेश दे रहे हैं? भागवतम का लिखन करने के लिए आदेश दे रहे हैं। वेदव्यास जी की अंतिम रचना श्रीमद् भागवतम, उन्होंने सारे वेद पुराण लिख लिए हैं, फिर भी वो संतुष्ट नहीं है। और आखिर में वेदव्यास जी को नारद जी उनके जो गुरुदेव हैं, उन्होंने आकर के बताया है कि आपने एक कमी रख दी है, आपने भगवान की चर्चा नहीं की है, भक्ति की चर्चा नहीं की है, जिससे सारे संसार को सुख की प्राप्ति हो सकती है, परम सुख की प्राप्ति हो सकती है, परम धाम की प्राप्ति हो सकती है। तो आखिर में भगवत भक्ति जो श्रीमद् भागवतम का एकमात्र विषय है, जहाँ पर केवल भगवान और भक्त की चर्चा की गई है, वो श्रीमद् भागवतम जो सारे ग्रंथों में सर्वोपरि है और सीधा डायरेक्टली जो परम धर्म के बारे में बताया है, परोधर्म के बारे में बताया है, भागवत धर्म के बारे में बताया है। जहाँ भगवत गीता प्रारंभ होती है, सर्वधर्मान परित्यज्य माँ समाप्त होती है, प्रारंभ नहीं होती है, प्रारंभ धर्म से ही स्टार्ट हुई भगवत गीता भी, धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे। प्रश्न है किसका? धृतराष्ट्र का कि धर्म के क्षेत्र कुरुक्षेत्र में क्या हुआ? और लास्ट में उत्तर भी मिल गया है। भगवान कृष्ण ने बोल दिया कि धर्म की स्थापना करने के लिए मैं आया हूँ, हर युग में आता हूँ, और सबसे बड़ा धर्म है कि मेरी शरण लो, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरण व्रज। और जो शरण में है वो अंतिम श्लोक में जो है संजय ने उत्तर दे दिया है, जहां पर कृष्ण का शरणागत भक्त है, यत्र योगेश्वर कृष्ण यत पादरो, जहां पर अर्जुन है, अर्जुन से शरणागत भक्त होगा, वहां पर सब कुछ होगा, वहां पर विजय होगी, ऐश्वर्य होगा, सब कुछ होगा। तो गीता का समापन यहाँ पर हो गया। भागवत प्रारंभ हो रही है उन्हीं इसी जगह से कि जो परोधर्म है, भगवत भक्ति है, वहां से प्रारंभ कर रहे हैं। धर्म प्रोजित केत्र वत्र परम निर्मत शरण। पहला श्लोक क्या है? ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जो परम भगवान है, परमेश्वर है, भगवान वासुदेव, उनको प्रार्थना करके भागवतम शुरू हो रही है। जिनने सब कुछ उत्पन्न किया है, जन्मादशयतः, जो भगवान कृष्ण गीता में कह रहे कि मैंने सब कुछ बनाया है, वहीं से गीता भागवतम को प्रारंभ किया है। जो भगवान कृष्ण जो परम सत्य है, सत्यम परम धीमहि, ये पहला श्लोक। दूसरे श्लोक में वो भगवान कृष्ण की जो भक्ति है वही परम धर्म है, बाकी सारे धर्म वास्तव में धर्म नहीं है। धर्म पुरोजित कैतवात्र, कैतव धर्म है। तो वो भागवतम यहाँ से प्रारंभ करते करते आखिर में जो ये भूमिका वापस बन, ये पूरा पहला स्कंद ही भूमिका में निकल जाए एक तरह देखा जाए तो। शुकदेव गोस्वामी भागवतम दूसरे स्कंद से प्रारंभ करते हैं, लेकिन पहला स्कंद भी बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। या वेदव्यास जी को नारद जी कह रहे हैं कि आप जो हैं भागवतम तो लिखिए, ये भक्ति का जो विज्ञान है वो लिखिए आप।
ये सर्वोपरि ज्ञान है जो आपने बताया नहीं अभी तक किसी भी वेद पुराण में। जब तक आप इसको नहीं बताओगे लोगों को कल्याण नहीं हो सकता है। तो आप कृपा करके इसको लिखिए। और अब जो जो इंस्ट्रक्शन चल रहे हैं अभी हाल ही में इस श्लोक के अंदर, इस चैप्टर में नारद मुनि जिस तरह से पूरा चैप्टर ही नारद मुनि का इंस्ट्रक्शन पे आधारित है। नारद मुनि जिस तरह से वेद व्यास जी को बद्री का आश्रम, हिमालय में बद्री का आश्रम बद्रीनाथ जी के पास में, वहाँ पर वहाँ रहते हैं वेद व्यास जी सरस्वती नदी के किनारे। तो पूरा चैप्टर ही नारद मुनि के ही उपदेश शुरू हो गए हैं। नारद उवाच श्लोक संख्या आठ से प्रारंभ हुआ था। आज हम श्लोक संख्या छत्तीस पर आ चुके हैं और नारद मुनि कह रहे हैं, कुर्वाण यत्र कर्माणि भगवत शिक्षा सकृत गृणन्ति गुण नामानि कृष्ण से अनुस्मरन्ति च। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण के आदेशानुसार, कृष्ण भगवान का आदेश कहाँ पर मिलेगा? भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण के आदेश हैं। तो आदेश के अनुसार कर्म करते हुए हमको अपना कर्म भगवान के अनुसार करना है। प्रत्येक कर्म, भगवान ने कर्म का अच्छे से विवेचना की भगवत गीता में कि एक क्षण के लिए व्यक्ति कर्म के बिना नहीं रह सकता। कश्चित क्षणमति जातु तिष्ठति अकर्मकृत। एक व्यक्ति एक क्षण के लिए भी बिना कर्म के नहीं रह सकता। खाएगा, सोएगा, बैठेगा, ये भी कर्म है। सोना भी कर्म है, बैठना भी कर्म है, बोलना भी कर्म है, प्रत्येक चीज कर्म है। तो कर्म के बिना रह नहीं सकते हम लोग एक क्षण के लिए भी। तो प्रत्येक कर्म को भगवान के आदेश अनुसार करते हुए मनुष्य निरंतर, बहुत महत्वपूर्ण है, निरंतर। निरंतर भगवान के नामों का, उनके गुणों का स्मरण करना चाहिए। हमारी पूरी परंपरा, ब्रह्म मध्व गौड़ीय वैष्णव परंपरा का ये सिद्धांत है कि हम निरंतर भगवान के नामों का जप करके भगवान का स्मरण करें। स्वयं चैतन्य महाप्रभु भी इस बात को शिक्षाष्टकम में कहते हैं। कौन सा श्लोक है निरंतर जप करने के लिए? बताइए। श्लोक संख्या तीन में बताया है, वो चौथा श्लोक है। शिक्षाष्टकम नहीं पढ़ते हैं आप लोग रोज? आठ ही तो श्लोक है बस। तृणादपि सुनिचेन, वो कैसे समाप्त होता है उस श्लोक? कीर्तन सदा हरि, भगवान का सदा कीर्तन करना है। चैतन्य महाप्रभु का यही आदेश है और उस आदेश को पूरा कर रहे हैं हरिदास ठाकुर। तीन लाख नाम जप कर रहे हैं और उनका भी एक ही कहना है, निरंतर नाम लो। ये हरिदास ठाकुर कहा करते थे, निरंतर नाम लो, निरंतर हर श्वास में भगवान का नाम का अभ्यास करना है हमको, यही अभ्यास करना है, ये हमारे जीवन का लक्ष्य है।
सोलह माला ही लक्ष्य नहीं है, <laughs> सोलह माला शुरुआत है। लक्ष्य है कि हम लोग निरंतर नाम ले सकें, ये लक्ष्य है। कई बार लोग, लोगों को शुरुआत ही बड़ी लगती है, बोले प्रभु जी तो सोलह माला हो जाए वो बड़ी बात है। नहीं, ये शुरुआत है। इसको दीक्षा मतलब इनिशिएशन मतलब आरंभ, अंत नहीं है। तो निरंतर भगवान के नामों का, गुणों का स्मरण करना, प्रभुपाद जी तात्पर्य बता रहे हैं, ये कुशल भक्त को अपने जीवन को इस प्रकार से ढालना चाहिए। यदि कोई भक्त कुशल है, बुद्धिमान है, एक्सपर्ट है, तो जीवन को ढालना है। जीवन आपका है, भगवान ने दिया है, अमूल्य है, बहुत सारे जन्मों के बाद मिला है, करोड़ों करोड़ों जन्मों के बाद मिला है। अब क्या करना है जीवन का, ये आपको डिसाइड करना है। भगवान ने स्वतंत्रता दी आपको मनुष्य जीवन में कि आप क्या करें। लोग भी स्वतंत्रता तो आज की ज़माने में बहुत लोगों को बात करते हैं स्वतंत्रता की, आज़ादी की बात करते हैं, हमको आज़ादी चाहिए। लेकिन आज़ादी वास्तव में जैसे छोटे बच्चे को आज़ाद छोड़ दो किचन में, वो आज़ादी उसके लिए बहुत घातक हो जाएगी। आज़ादी अज्ञानी लोगों को दे देंगे तो वो तो स्वयं का ही नाश कर लेंगे। इसलिए अच्छा होगा कि पहले शिक्षा दे के फिर आज़ाद किया जाए तो वास्तव में आज़ादी मिलेगी। इसलिए सबसे पहले गुरु के पास जाने की आवश्यकता है, गुरु के अनुशासन में रहने की आवश्यकता है। हमारी भारतीय परंपरा या वैदिक परंपरा रही है कि गुरु आदो, आदो मतलब बिगिनिंग में ही गुरु के पास जाइए, शुरुआत में। ऐसा नहीं कि पूरा सब कुछ हो गया आप गुरु के पास जाएंगे। लोग रिटायरमेंट के बाद गुरु ढूंढते हैं, रिटायरमेंट के बाद क्या गुरु से शिक्षा लेंगे, आप तो पहले ही पूरा जीवन बर्बाद कर दिया है। गुरु आदो, जीवन के शुरुआत में कौमारम आचरित प्राज्ञो, कौमार अवस्था से गुरु की शरण में जाइए, गुरुकुल में जाइए। भगवान कृष्ण खुद गुरुकुल में गए थे, गुरु के पास जाके शिक्षा ली उन्होंने। कौन सा गुरु थे उनके? सांदीपनी गुरु का आश्रम उज्जैन में। भगवान कृष्ण साथ में पढ़े हैं और राजा के बेटे हैं। कौन है पिता भगवान कृष्ण के? वसुदेव जी के पुत्र हैं, नंद बाबा के पुत्र भगवान कृष्ण हैं। लेकिन वास्तव में क्योंकि वसुदेव जी के पुत्र थे, उन्होंने उनको गोकुल में रखा था। तो भगवान कृष्ण को गुरुकुल पढ़ने भेजा है। जब मथुरा वापस आ गए थे, कंस का उद्धार किया, तब जाके भगवान कृष्ण को भेजा गुरुकुल पढ़ने के लिए। तब तक तो गाय चरा रहे थे ग्यारह साल तक, तो माखन खा रहे हैं, गोवर्धन उठा रहे हैं, मस्त हैं।
बाद में स्कूल गए तो बस दो महीने में पूरी पढ़ाई कर ली। चौंसठ दिन में चौंसठ कलाएँ सीखी भगवान कृष्ण। एक दिन में इंजीनियरिंग, एक दिन में मेडिकल साइंस, एक दिन में पॉलिटिकल साइंस, एक मिलिट्री साइंस, सारी साइंस एक एक दिन में सीख ली। ये साइंस कोई नई नई नहीं है, साइंस बहुत पुरानी है। लोगों को लगता है साइंस अभी आई है, बहुत पुरानी साइंस है। आजकल कुछ लोगों ने उसको अपना लिया, बोला हम लोग हैं साइंटिस्ट, समझ रहे हो? साइंटिस्ट ने ठेका नहीं ले लिया ज्ञान का, सारे ज्ञान पर ठप्पा लगा दिया, ठेका नहीं लिया है। उनको लगता है कि ज्ञान हमारे पास से आता है, हम लोग रिसर्च करके ज्ञान बना रहे हैं। जबकि ज्ञान रिसर्च करने की चीज़ नहीं है, ज्ञान हमारे पास ऑलरेडी है वेदों में, पढ़ने की समझने की आवश्यकता है बस। वेदों का मतलब ही ज्ञान होता है और सारा ज्ञान दिया है वेद व्यास जी ने, क्या कमी रखी है? उस ज्ञान को सीखने के लिए गुरुकुल जाने की आवश्यकता है, गुरु के पास जाने की आवश्यकता है। अब भगवान कृष्ण ने ये शिक्षा दी है, जैसे भगवत शिक्षा या भगवान की इच्छा को और भगवान की शिक्षा को हमें स्वीकार करना है, उनके आदेशों को स्वीकार करना है। भगवान शिक्षा दे रहे हैं स्वयं करके अपनी लीला से, वो खुद गुरुकुल गए हैं और सरल जीवन जिया है उन्होंने। आजकल गुरुकुल की शिक्षा पद्धति बंद हो गई है, लेकिन गुरुकुल की शिक्षा बहुत आवश्यक है, गुरु की शिक्षा बहुत आवश्यक है। बचपन में ही सारे संस्कार होने जरूरी हैं। एक्चुअली जो सारे संस्कार होते हैं उसमें लास्ट में विवाह और अंतिम संस्कार दो ही बचते हैं, सारे संस्कार तो पहले हो जाते हैं। और आजकल तो कोई संस्कार जानते नहीं लोग, कितनी लंबी लिस्ट है। खैर वो बड़ी बात है। हम कह रहे थे गुरुकुल में भगवान कृष्ण गए हैं, सुदामा के साथ रह रहे हैं, वो सारे संस्कार सीखे हैं, एक सरल जीवन जिया है उन्होंने गुरुकुल में, शिक्षा पूरी ग्रहण करी है। वो जंगल में जा रहे हैं लकड़ियाँ तोड़ने के लिए। वो आपको सब मालूम है, एक स्टोरी हुई थी ना कि वो जंगल में बरसात आ गई है और वो लोग वापस लौट के नहीं आ पाए, जंगल में रुक गए थे कृष्ण और सुदामा। सरल जीवन जिया है। बाद में सुबह गुरु के पास गए, रात की कहानी कई लोगों ने अलग अलग तरीके से सुनाते हैं लोग उसको, लेकिन हाँ रात में रुके थे कृष्ण भगवान और सुदामा जंगल में लकड़ियाँ तोड़ते हुए। एक सरल जीवन भगवान ने जिया है और एक शिक्षा दी है हम सबको सरलता के साथ गुरु के पास जाना है। किस तरह से गुरु के पास जाना है? भगवान कृष्ण गीता में बोला है, श्लोक संख्या चौंतीस अध्याय चार में। कौन सा श्लोक है? तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिन तत्वदर्शिना। जो गुरु कौन है? ज्ञानी है, तत्वदर्शी है, वो आपको उपदेश देंगे, लेकिन कब? जब आप तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया, जब आप उनके पास विनम्रता के साथ जाएंगे, आर्ग्यूमेंट के साथ जाएंगे तो नहीं देंगे शिक्षा। बताइए भगवान क्या होते हैं, बताइए, हम सुनना चाहते हैं, बोलिए कौन से भगवान होते हैं, बताइए। तो आपको वो नहीं बताएंगे।
विनम्रता के साथ, प्रश्नों के साथ, लेकिन विनम्रता पूर्वक सेवा करते हुए गुरु की, तब जाके आपको उपदेश मिलेगा। फिर गुरु कौन है, किसको गुरु बनाए? अब अब दूसरा प्रश्न खड़ा होता है, गुरु के पास जाना ये तो क्लियर है, क्योंकि ओम अज्ञान, गुरु कौन है? ओम अज्ञान तिमिरंधस्य ज्ञानांजन शलाकया। गुरु वो है जो अज्ञान के अंधकार से हमें मुक्त कर दे। इस संसार में कितना अज्ञान है, कितना अंधकार है, लोगों को यही नहीं पता कि हम कौन हैं। सबसे बड़ा प्रश्न यही शुरुआत होती है। आजकल तो बेसिक क्वेश्चन ही आंसर नहीं है। उस पहले के युगों में तो केवल राक्षसों को तो पता था कि हम आत्मा है। वो बात अलग है कि उनको पूरा ज्ञान नहीं था, लेकिन थोड़ा तो था कि हम कौन हैं। अभी तो पहला ही प्रश्न का उत्तर नहीं हो रहा है कि हम कौन हैं। आत्मज्ञान तक नहीं है, आध्यात्मिक ज्ञान की शुरुआत भी नहीं हो रही है। पहला ही प्रश्न का उत्तर नहीं है कि हम कौन हैं। अपने आप को शरीर मान के बैठे हैं, जो तो पशु भी मानते हैं अपने आप को शरीर, उसमें कोई बड़ी बात है। तो ये शिक्षा की शुरुआत तो बहुत ज़रूरी है। जब तक ये अंधकार में अज्ञान में रहेंगे, हम लोग तो अपने बड़ी बड़ी समस्याएं खड़ी कर लेंगे जीवन में। अपने आप को शरीर मान के जो जो हम लोग कुकर्म करने वाले हैं, वो हमको बहुत बड़े परिणाम भोगने पड़ेंगे उसके। हमको कुछ परिणाम तो इसी जन्म में आ जाते हैं, कुछ अगले जन्म में आएंगे। तो हमको ये पहला ही ज्ञान नहीं हो पा रहा है कि हम कौन हैं आजकल के लोगों को। तो गुरु की आवश्यकता बहुत ज़्यादा है। ओम अज्ञान तिमिरंधस्य ज्ञानांजन शलाकया, जो ज्ञान का शलाका से चक्षुर्मिलितमेन, चक्षु प्रदान करे, ज्ञान ज्योति, दिव्य ज्योति, एक ज्ञान की दृष्टि प्रदान करे, जिससे हम लोग संसार को देख सके कि हम कौन हैं, भगवान कौन है, संसार क्या है, सृष्टि क्यों बनाई, ये सब प्रश्नों का उत्तर मिल सके हमको। तो गुरु हमको ये सिखाते हैं। अब वो गुरु करना आजकल फैशन हो गया। कई बार गुरु है कई लोगों के पास, हमारे तो है पहले से, हमारे तो गुरु हैं, एक फैशन हो गया है। जैसे सबके घर में वो आजकल फैशन चलता है ना, पहले के ज़माने में घर में एसी होना चाहिए, घर में और क्या क्या होना चाहिए, घर में एक टीवी होना चाहिए, अब तो एलईडी आ गई, बोले एलईडी होना चाहिए। और ज़्यादा रईस लोगों के घर में क्या क्या होता है बताइए? बड़ी सी एलईडी, एक बड़ी सी कार चूड़ी वाली, और एक बड़ा सा कुत्ता, और और क्या क्या होगा। तो फैशन बन जाता है। बोला आजकल का ट्रेंड है ये, ऐसे ही होना चाहिए, बड़े लोग ऐसे ही बड़े लोग बनते हैं। <laughs> हैं?
तो ये बड़े लोगों को लगता है कि ये गुरु भी होना चाहिए, <laughs> एक गुरु भी तो होना चाहिए। अब गुरु सस्ता वाला कहाँ मिलेगा मार्केट में? सस्ता वाला मतलब ज़्यादा ज्ञान नहीं दे, बस बोला बस बेटा तू आ जाना, दक्षिणा दे जाना, बस ये बस ये ले जाना, क्या बोलते हैं वो, थोड़ी सी राख दे देगा, बोला इससे सारे काम हो जाएंगे, तू जा बस अपना काम करता रहे, मेरे को डिस्टर्ब नहीं करना, तेरे को मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगा, लगे रहो। तो ऐसे गुरु को एक फैशन बना लिया है, जबकि शास्त्र बोल रहे हैं तस्मात् गुरुम प्रपद्येत जिज्ञासु श्रेय उत्तमा। गुरु के पास क्यों जाना है, गुरु को क्यों प्रणाम करना है, क्यों शरणागत होना है? जिज्ञासु, अपनी जिज्ञासाओं को शांत करने के लिए, आध्यात्मिक प्रश्न पूछने के लिए गुरु रखना चाहिए। तो ये बेसिक, बेसिक्स को भूल जाते हैं लोग। और फिर वो गुरु कौन है? भगवान कृष्ण गीता में बताया कि वो परंपरा में है, एवं परंपरा प्राप्तम इदम राजऋषि विदु। गुरु परंपरा में आना चाहिए। परंपरा कहाँ पर है? तो पद्म पुराण में चार परंपरा प्रमाणित बताई गई हैं, उनका नाम भी दिया गया है, उन आचार्यों का नाम दिया गया है जो कलयुग में उस, उस परंपरा को आगे बढ़ाएंगे। वास्तव में सारा ज्ञान भगवान ने सबसे पहले ब्रह्मा जी को दिया, लक्ष्मी जी को दिया, चार कुमारों को दिया और शिव जी को दिया। ये चार ही संप्रदाय हैं जो प्रमाणिक हैं। और चारों संप्रदाय में वर्त इस कलयुग में कौन-कौन से आचार्य आए हैं? ब्रह्मा जी के संप्रदाय में कौन आए हैं? मध्वाचार्य। लक्ष्मी जी के स्त्री संप्रदाय में रामानुजाचार्य, लक्ष्मण जी के अवतार। और चार कुमारों के संप्रदाय में निम्बार्काचार्य। और शिव जी के रुद्र संप्रदाय में विष्णु स्वामी। ये चार महान आचार्य हुए हैं। तो वर्तमान में जिस संप्रदाय से, जिस परंपरा से, जिस स्कूल से हम लोग जुड़े हैं, जहाँ शिक्षा प्राप्त करें, कौन सी स्कूल है ये? ब्रह्म गौड़ीय, ब्रह्म गौ-, मध्व गौड़ीय परंपरा, जिसमें ब्रह्मा जी, भगवान ने ब्रह्मा जी को ज्ञान दिया, ब्रह्मा जी से नारद जी, नारद जी से वेद व्यास जी, चर्चा चल रही है, चैप्टर भी उन्हीं का ही है। नारद जी ने वेद व्यास जी को उपदेश दिया है। वेद व्यास जी से मध्वाचार्य जी, और पूरी परंपरा का चित्र आप जानते ही हैं। उसमें आगे चैतन्य महाप्रभु आते हैं जो स्वयं भगवान हैं, और उन्होंने इस कलयुग में बहुत सरल तरीका बता दिया है भगवत प्राप्ति का, बहुत सरल। और प्रभुपाद जी इसको तात्पर्य में उल्लेख भी किया है उसका कि चैतन्य महाप्रभु का मार्ग इतना सरल है कि परम धाम को और परम ज्ञान को सरलता से प्राप्त किया जा सकता है। तो चैतन्य महाप्रभु विशेष कृपा है।
छह गोस्वामी इसी परंपरा में आए जिन्होंने रूप सनातन भट्ट रघुनाथ, श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ, उन्होंने वृंदावन को बसाया, उसका पूरा भक्ति के पूरे शास्त्रों को लिखा है। तो उस परंपरा में वर्तमान में प्रभुपाद जी, श्रील प्रभुपाद जो बत्तीसवें आचार्य हैं, पूरे विश्व तक भक्ति को पहुंचाने वाले हैं। और उनकी शरणागत होना, वास्तव में भगवान कृष्ण बोलते भी हैं छठे सातवें अध्याय के पहले श्लोक में कि मेरा आश्रय लेने का मतलब है मेरे भक्त का आश्रय लो, शुद्ध भक्त का आश्रय, मद आश्रया। भगवान का आश्रय लेना बहुत जरूरी है भक्ति करने के लिए। भक्ति भगवान के आश्रय में हो सकती है। शरणागत मतलब भगवान की पूरी तरह से भगवान के नियमों का पालन करते हुए हमको भक्ति का पालन करना है भगवान के संरक्षण में। तो वर्तमान में भगवान कृष्ण का शरणागत लेने का होने का मतलब है कि हम लोग श्रील प्रभुपाद के शरणागत हो जाएं। और श्रील प्रभुपाद के शरणागत होने की प्रक्रिया वर्तमान में जो प्रभुपाद जी ने बताई है, स्वयं प्रभुपाद जी बता के बताया है अपने पुस्तकों में, उनकी वाणी में, उनके लेक्चर्स में प्रभुपाद जी बोल रहे हैं कि आपको शुद्ध भक्तों की संगति में साधु संग करते हुए भक्ति प्रक्रिया में नियमों का पालन करना है। हाँ, सरल ए बी सी डी है, भक्ति की सरल ए बी सी डी है, मुश्किल नहीं है। ए बी सी डी मतलब एसोसिएशन, बुक रीडिंग, चांटिंग और डाइट, प्रसादम और ई फॉर एकादशी, ये करना है, सरल है, यही है। आश्रय की प्रक्रिया में भी यही चीज़ हम लोग पूछते हैं कि आपने एकादशी कर रहे हैं, आप भोग लगा रहे हैं, प्रसाद कर ले रहे हैं, आरती कर रहे हैं, पुस्तक पढ़ रहे हैं, जप कर रहे हैं, हो गया, ठीक है, अब आश्रय ले सकते हैं आप। यही आश्रय है, A B C D E, बस हो गया आश्रय। लेकिन कई बार बोलते हैं अरे प्रभु जी अभी भी ए बी सी डी सिखा रहे हैं, हम तो बचपन में सीख ली थी। कई बार पूछते हैं, स्कूल के बच्चे भी आते हैं, हम लोग सबको ये सिखाते हैं ए बी सी डी। स्कूल के बच्चे आए तो ए बी सी डी, बड़े आए तो भी ए बी सी डी। एक कहानी सुना देता हूँ ए बी सी डी की। एक बार क्या हुआ, एक, एक लेडी थी, थोड़ी पुअर थी, अज्ञानी भी थी, ज्ञान भी नहीं था ज़्यादा। उसने सोचा बच्चों को पढ़ाना चाहिए, तो उसने एक ट्यू-, ट्यूटर रख लिया, होम ट्यूटर, घर पे पढ़ाने वाला टीचर। वो तो पढ़-, अनपढ़ थी, ज़्यादा जानती नहीं थी, लेकिन बच्चों को पढ़ाने के लिए टीचर रख लिया। तो बच्चे, पहले तो टीचर ने शुरू में छोटा बच्चा था तो उसको ए बी सी डी सिखाया, A for apple, B for ये सिखाया। बाद में धीरे धीरे बच्चा बड़ा हुआ, उसको प्लस माइनस भी सिखाया। अब बच्चा बड़ा हो गया है, मैथ की क्लास चल रही है पहले। अब मैथ की क्लास में टीचर सिखा रहा है ए प्लस बी, A B C geometry class चल रही है। अब वो उसकी मदर को रहा नहीं गया, बहुत गुस्सा आया, तो क्या टीचर रखा है इसको, छः साल हो गए बच्चे को पढ़ाते हुए, हर महीने की इतनी फीस देती हूँ मैं इकट्ठा कर करके, कहाँ से पैसा लेके आती हूँ, और ये अभी भी ए बी सी डी सिखा रहे हैं। उस दिन इतना गुस्सा आया, इतना चिल्लाया टीचर के ऊपर, तुमको पैसे बर्बाद कर दिए मेरे पैसे, आज भी छः साल से बच्चों को ए बी सी डी सिखा रहे हो तुम, कल से मत आना तुम, बंद करो तुम्हारा ट्यूशन, नहीं चाहिए मेरे को, बच्चे को आज भी ए बी सी डी सिखा रहे हो। ये कहानी भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने अपने उपदेशाख्यान में बताई है। उपदेशाख्यान, उपाख्यान जो है भक्ति सिद्धांत की स्टोरीज हैं जिनके माध्यम से उन्होंने शिक्षा दी है। तो उपाख्यान स्टोरी में भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर बता रहे हैं कि भक्ति सरल है, जप करना है, कीर्तन करना है, प्रसाद लेना है, लेकिन मायावादी को लगता है ये अभी भी वही कर रहे हैं, वही आरती, भजन, कीर्तन, इनको कुछ ज़्यादा ज्ञान है नहीं शायद, मुझे लगता है अज्ञानी अनपढ़ लोगों के लिए है भक्ति। वेद, वेदांत, शास्त्र ये तो चर्चा करते ही नहीं है लोग। तो वो लग रहा है उन लोगों को लग रहा है कि अभी एल के जी में ही इनके बच्चे कभी एडवांस नहीं हो रहे हैं। भक्ति वाले जो भक्ति योगी हैं मतलब सिंपल सी बातें करते रहते हैं, हमेशा ए बी सी डी सिखाते रहते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि ए बी सी डी बहुत साधारण नहीं है। ये ए बी सी डी साधु संग की इतनी महिमा है कि चाहे आदमी भगवत प्रेम की प्राप्ति भी कर ले, भाव भक्ति तक पहुंच जाए, तो भी साधु संग छोड़ना नहीं है। उदाहरण स्टोरी किसकी आती है? जड़ भरत की, जो अकेले में सिद्धि प्राप्त करके भाव भक्ति तक पहुंच गए थे। भरत महाराज का स्टोरी सुना है ना, जो पूरे भारत के राजा थे, जिनके नाम से देश का नाम भारत हुआ, सब छोड़ करके जंगल में भक्ति करने गए थे, लेकिन हिरण के चक्कर में पड़ गए, हिरण के बच्चे से मोह हो गया, अगले जन्म में हिरण बन गए, क्योंकि उनकी भाव भक्ति तक पहुंच गए थे। लेकिन कारण क्या था? भक्ति में आठ सीढ़ी चढ़ गए थे, अंतिम सीढ़ी तक पहुंच गए। अंतिम सीढ़ी होती है प्रेम, आठवीं सीढ़ी है भाव, भाव भक्ति तक पहुंच गए, लेकिन फिर भी उनका पतन हुआ है। कारण क्या? साधु संग नहीं है। तो साधु संग को कोई साधारण समझना है क्या? तो बहुत बड़ी चीज है साधु संग। लव मात साधु संगा सर्व सिद्धि होए, तो साधु संग से सारी सिद्धि हो जाए। साधु संगा साधु संगा सर्वशास्त्र को है। सारे शास्त्र तो यही बोल रहे हैं कि साधु संग करना है, सत्संग करना है। साधु मतलब सत्संग, और सत्संग को साधारण समझ लिया।
यस, तो A B for book, Bhagavad Gita, ये पुस्तक ग्रंथ साधारण नहीं है। प्रभुपाद जी ने जो पुस्तक लिखी है सारे वेदों का सार है। भगवान कृष्ण ने वेदों का सार गीता में दे दिया और उस गीता को, भागवतम को प्रभुपाद जी ने तात्पर्य के माध्यम से हमारे लिए समझना और आसान कर दिया है। एक एक शब्द का अर्थ बताया है, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में बताया है, समझना आसान है। तो बस प्रभुपाद जी की पुस्तक साधारण नहीं है, सारे वेदों का सार है। ये चैंटिंग कहते हैं कि जो चैंटिंग करने में जिसको आनंद आ रहा है वो सबसे बड़ा वेदांतिस्ट है। वो चैंटिंग हम लोग शुरुआत में ऑफेंस के साथ कर रहे हैं, दस अपराध कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे अपराध युक्त, अपराध मुक्त और शुद्ध नाम, तीन स्तर है चैंटिंग करने के, offensive chanting, offence less chanting and pure chanting. धीरे धीरे प्रोग्रेस इसमें होगी, इसमें हमको बहुत प्रोग्रेस करना है। दस विधा अपराध जो हैं, दस अपराध बताए हैं पद्म पुराण में, उनको पढ़ना है, समझना है, उसको फॉलो करना है कि दस अपराध नहीं करें हम लोग। तो इसमें बहुत प्रोग्रेस करने की आवश्यकता है। प्रसादम भी बहुत अपने आप में सिद्धि प्रदायक है। तो ये भक्ति की एक एक जो प्रक्रिया है, चाहे वो प्रसाद हो, चाहे एकादशी हो, चाहे जाप हो, कोई साधारण नहीं है। और प्रभुपाद तात्पर्य में यही बता रहे हैं कि कुशल भक्त को चाहिए कि वो अपने जीवन को इस तरह से ढाले कि वो भगवान के नाम, यश, गुणों का स्मरण करता रहे। सारे वेदों का सार कहा गया है एक श्लोक में कि सारे वेदों का सार यही है कि ऑलवेज रिमेंबर कृष्णा और नेवर फॉरगेट कृष्णा। हमेशा कृष्ण को याद रखो और कभी कृष्ण को भूलो नहीं। कृष्ण भी सबसे बड़ा जो गुह्य है, गुह्यतम ज्ञान गीता में यही दिया है कि हाँ, मन मना भव मत भक्तो, मेरे भक्त बनो, मुझे नमस्कार करो, मुझे पूजा करो, मेरे को स्मरण करो। मन मना, मन को मुझ में लगाओ। ये कृष्ण भगवान ने स्पष्ट रूप से आदेश दिया है गीता में। सर्वोच्च आदेश भगवान कृष्ण का यही है, भगवान की शरणागत होना। तो इवन देवताओं की पूजा में भी कृष्ण के बिना पूजा संभव नहीं है, क्योंकि कृष्ण ही या विष्णु ही सभी यज्ञों के यज्ञपति हैं। यज्ञ में कोई फल मिल भी जाए तो कृष्ण की अनुमति के बिना मिल नहीं सकता है। तो देवताओं की पूजा में भी कृष्ण की पूजा होती है। लेकिन कोई व्यक्ति डायरेक्ट कृष्ण की पूजा करे, भगवान कृष्ण चाहते भी यही हैं, माम एकम, केवल मेरी पूजा करो, देवताओं की पूजा करने की आवश्यकता नहीं है। देवताओं की पूजा कर रहे हैं तो आप कम बुद्धिमान हैं। तो एक शुद्ध भक्त को चाहिए कि वो भगवान का सदैव स्मरण करे और आर्थिक आय का पचास प्रतिशत। हम जब शुद्ध भक्त की शरण ले ली है, आचार्य की शरण ले ली है, जो अपने आचरण से सिखाते हैं। प्रभुपाद जी ने विदेश में जाके अपने आचरण से सिखाया है लोगों को, लोगों को शिक्षा दी है। जब आ, कल इस्कॉन का स्थापना दिवस था, तेरह जुलाई उन्नीस सौ छियासठ, प्रभुपाद जी ने इस्कॉन स्थापित किया। विदेश गए चालीस रुपये लेके, गुरु का आदेश। गुरु की सेवा ऐसे की जाती है कि गुरु के आदेश के लिए पचास साल तो भारत में प्रयास प्रयास किया, इलाहाबाद, लखनऊ, कानपुर, बम्बई, सब जगह। अपनी आय का फिफ्टी परसेंट ज़्यादा दिया प्रभुपाद जी ने, हर जगह गौड़िया मठ बनाया।
इंग्लिश में प्रचार किया। इंग्लिश में प्रचार करने का आदेश था 1922 में दिया था गुरुजी ने। बाद में विदेश जाने की तैयारी कर ली, रिटायरमेंट ले लिया, संन्यास ले लिया, वृंदावन में रहे, सारे ग्रंथों अंग्रेजी में लिखा। तो प्रभुपाद जी ने एक पुस्तक लिखी है, द लाइट ऑफ भागवत, भागवत का प्रकाश। श्रीमद् भागवतम के दसवें स्कंद भगवान कृष्ण की लीलाओं के अंतर्गत शरद ऋतु का वर्णन आता है, उससे एक किताब बनाई जिसमें सारी पिक्चर पेंटिंग प्रभुपाद जी ने तैयार करवाई। प्रभुपाद जी की तैयार की हुई पेंटिंग है उन्नीस सौ बासठ में ये पुस्तक बनी। और इस पुस्तक में जो श्लोक है प्रकृति का वर्णन है, प्रकृति में कैसे बरसात के बाद परिवर्तन आता है, हरे हरा पेड़ हरे भरे हो जाते हैं, सारी प्रकृति खिल जाती है। तो वो वर्णन को प्रभुपाद जी ने उदाहरणों से समझाया है कि वास्तव में भक्ति के बाद जीवन में कितना परिवर्तन आता है और कैसे संसार में दुखों से ग्रसित है लोग। पूरी प्रकृति को उदाहरण लेते हुए इस पुस्तक में अनेकों उदाहरणों से प्रभुपाद जी ने समझाया है पूरे भक्ति योग को। तो प्रभुपाद जी पुस्तक तैयार करके विदेश जा रहे थे, लेकिन जाने का टिकट नहीं मिल पाया, आने का टिकट तो था जापान में, तो इसलिए उन्नीस सौ बासठ में प्रभुपाद जी जापान नहीं जा पाए। आखिर में अमेरिका जाने का टिकट मिला, वो भी जल किसमें, जहाज़ में, जलदूता में, मालवाहक जहाज़ में मिला। व्यवस्था हो गई, प्रभुपाद चले गए। दो तीन एक दो महीने में पहुँचे हैं, रास्ते में हार्ट अटैक भी आया, सबको सुना है सब लोगों ने आपने। तो ये सब कुछ कर रहे हैं अपने गुरु के आदेश को पूरा करने के लिए, क्या प्रचार करना है। वहाँ पे दो ही महीने का वीज़ा लेके गए हैं, एक महीने तो रहे वो किसी गोपाल अग्रवाल घर पे, अगले एक महीने इधर उधर सोच रहे हैं कहाँ प्रचार करूँ। मिश्रा जी के फिर योगा सेंटर पे गए, फिर प्रचार किया, फिर वो कच्ची बस्ती में रह रहे हैं न्यूयॉर्क में, उधर पार्क में बैठ के कीर्तन कर रहे हैं, ड्रंकर्ड हिप्पीज के बीच में रह रहे हैं, जो उन्होंने सब छोड़ करके लेटे हुए हैं, वो भी सन्यास के मूड में ही थे, लेकिन कोई सन्यासी उनको बता नहीं रहा कि सन्यास लेते कैसे हैं। उनको रहना तो, उनको चाहिए तो सुखी था, उसके लिए वो, वे वो उन्होंने कहा कि आप लोग नशा क्यों कर रहे हैं? बोले हम लोग इस दुनिया से ऊपर उठना चाह रहे हैं। <laughs> अच्छा, दुनिया से ऊपर उठना है, ठीक है, मैं तुमको एक ऐसा नशा दूंगा जो कभी उतरेगा नहीं। तुम्हारा नशा तो थोड़ी देर में उतर जाता है, ड्रग्स, एलएसडी, चरस, गांजा सब उतर जाता है थोड़े दिन, थोड़े एक दो घंटे में, पाँच घंटे में, एक दिन में, दो दिन में, लेकिन हम ऐसा नशा आपको देंगे जो कभी उतरेगा नहीं। प्रभुपाद जी ने एक ऐसा नशा दिया, इस्कॉन की स्थापना की उन्नीस सौ छियासठ में। जन्माष्टमी के दिन भक्तों ने माला तैयार करी अपने लिए। वो जन्माष्टमी की एक ही सेवा थी, खुद के लिए माला तैयार करो। अगले दिन प्रभुपाद जी का जन्मोत्सव है, व्यास पूजा। अब इस बार भी आ रही है प्रभुपाद जी की एक सौ अट्ठाईसवीं व्यास पूजा जन्माष्टमी के अगले दिन। तो व्यास पूजा के दिन प्रभुपाद जी ने दीक्षा दी।
उन भक्तों को, ग्यारह भक्तों को, और उनको बताया कि आज से आप जो है गुरु को भगवान के रूप में पूजा पूजा करोगे। तो व्यथित भी हुए लोग कि अभी तक तो बता रहे थे कि भगवान तो केवल कृष्ण है और कोई भगवान नहीं है, अब आप बोल रहे हैं भगवान के रूप में पूजा करें। तो वास्तव में गुरु की जो पोजीशन है, भगवान कृष्ण खुद भी बोल रहे हैं गीता में, भागवतम में। भागवतम भगवान कृष्ण क्या बोल रहे हैं? आचार्य माम विजानियेत ना मन्येत करिए चेत, कि आचार्य मैं ही हूँ, उसको मेरे समान पूजा करनी है, उसकी अवमानना नहीं करनी है, उसको साधारण व्यक्ति नहीं समझना है। ये बहुत बड़ी चीज़ है जो भगवान कृष्ण की भागवतम बताई है। जो हमारे आचार्य परंपरा में विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने जो गुरु अष्टकम लिखा है, जो सुबह सुबह हम लोग मंगला आरती में गाते हैं, पूरा गुरु की महिमा उसमें बताई है। संसार दावा नल नीड लोका तृणाय कारुण्य घना घनत्वम। गुरु वो है जो संसार के इन तापों से, इन दुखों से मुक्त कर दे। जैसे जलती हुई गर्मी पड़ रही है, बारिश बरसती तो सब ठंडा हो जाता है, वैसे ही इस जलती हुई जीवन में जिसमें बहुत सारे दुख हैं हमको, त्रिविध ताप, मन से, शरीर से, परिवार से, पड़ोस से, प्रकृति से बहुत परेशानी आ रही है, उनको शांत करने वाले हैं गुरु। गुरु जो है बादल के रूप में कृष्ण की कृपा को करुणा के बादल के रूप में बरसाते हैं हमारे जीवन में। लेकिन वो गुरु साधारण नहीं है, उनको किस तरह से मानना है उसकी पूरा गुरु अष्टक में पूरा यही बताया है कि वो चैतन्य महाप्रभु के प्रतिनिधि हैं, कीर्तन करते हैं, वो भगवान की पूजा कर रहे हैं, भोग प्रसाद भगवान को वितरण कर रहे हैं भक्तों को। प्रभुपाद जी ये बता रहे हैं कि यही गुरु का आदेश है और इस्कॉन में प्रभुपाद जी यही चाहते हैं कि प्रसाद वितरण हो, कीर्तन हो, लोग जप करें, ऐसे लोग आना चाहेंगे, कोई मुश्किल चीज़ थोड़ी है। करना क्या है, chant, dance, take prasadam and be happy. खाइए, नाचिए, गाइए, प्रसाद लीजिए, चाहिए घर पे, यहाँ पे रोकेंगे भी नहीं, घर चले जाइए, जाके वहाँ जब कीर्तन करो, जप करो, प्रसाद लो। यही शिक्षा दे रहे हैं, यही सिखा रहे हैं। तो बहुत सरल है, यही सिखाना चाह रहे हैं, यही शिक्षा है, यही दीक्षा है। प्रभुपाद जी यही शिक्षा दीक्षा देना चाह रहे हैं पूरी दुनिया को। सिखाया प्रभुपाद जी ने पूरी दुनिया को यही इस्कॉन के माध्यम से। इस्कॉन के सात पर्पज में यही पर्पज है, मंदिर बनाइए, पुस्तक वितरण कीजिए, प्रसाद वितरण कीजिए, लोगों को भक्त बनाइए, लोग भक्त बने, भक्तों का समुदाय बने, भक्त लोग साथ में रहें, साथ में कीर्तन करें, साथ में प्रसाद लें, यही सिखा रहे हैं प्रभुपाद जी। तो प्रभुपाद जी की जो शिक्षा है वर्तमान में हमको भगवान कृष्ण तक पहुंचने का एकमात्र मार्ग है इस दुनिया के लिए वर्तमान में, और बहुत सरल है, सुखपूर्वक आनंदपूर्वक इसमें हम लोग जीवन को व्यतीत कर सकते हैं, सर्वोच्च लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हैं। ये संभव है। पूरी दुनिया के लोगों को इस बात पे विश्वास हो गया है कि प्रभुपाद जी जो कह रहे हैं उसमें वास्तव में हम लोग जीवन की सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं।
तो श्रील प्रभुपाद जी के नियमों पर चलते हुए हम लोग जो हैं इस कलयुग में ये चैतन्य महाप्रभु की शिक्षा, चैतन्य प्रभुपाद जी की शिक्षाओं को लेकर के ये सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त कर पाएंगे। इस्कॉन के माध्यम से प्रभुपाद जी ने यही हमको बहुत बड़ा उपहार दिया है, अनुपम उपहार, जो कि साधारण नहीं है। कहते हैं कि प्रभुपाद जी जो शिक्षा दे रहे हैं, जो दीक्षा दे रहे हैं, हम लोग उसके योग नहीं हैं शिक्षा दीक्षा के लिए, हमारी कोई योग्यता नहीं है। हमारी परंपरा में ऐसे ऐसे आचार्य हुए हैं जो शिक्षा देते नहीं थे, दीक्षा नहीं देते थे। लोकनाथ गोस्वामी ने दिया ही नहीं दीक्षा, उनको बड़ी मुश्किल से दीक्षा दिया एक शिष्य को। हम्म आचार्य भक्ति सिद्धांत ठाकुर को देख लो, प्रभुपाद जी गुरु जी ने शिक्षा ही दीक्षा दीक्षा ही नहीं दे रहे थे। उन्होंने कहा मैं गंगा में डुबकी लगा लूंगा यदि आप मुझे दीक्षा नहीं दोगे तो, जबकि बहुत विद्वान थे भक्ति सिद्धांत ठाकुर। गुरु जी जो हैं, वैसे अक्षर ज्ञान नहीं था गौर किशोर दास बाबा जी महाराज को, लेकिन वो बहुत बड़े भक्त हैं भगवान के, चौबीस घंटे भगवान का नाम जप कर रहे हैं। वो भजनानंदी हैं, दिन भर भजन करते हैं भगवान का। तो उनसे दीक्षा ले रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं चैतन्य महाप्रभु से पूछ के बताऊंगा आपको दीक्षा देनी नहीं देनी। तो बहुत प्रतीक्षा करवाई उनको, आखिर में बोला कि नहीं, चैतन्य महाप्रभु चाहते हैं कि आपको आपको दीक्षा मिले। तो उन्होंने दीक्षा मिली। तो दीक्षा कोई साधारण नहीं है, हमको दीक्षा को साधारण नहीं समझे। प्रभु जी कर रहे हैं ना, सोलह माला हो रहे हैं, जप कर रहे हैं, प्रसाद ले रहे हैं, हो गया, प्रभुपाद जी की शिक्षा ले ली हमने, कर रहे हैं हम लोग। बोला नहीं, दीक्षा भी लेनी है। दीक्षा जो है मतलब दिव्य ज्ञान छपति, दिव्य ज्ञान को हृदय प्रकाशित करने के लिए गुरु का ऑफिशियली हमको दीक्षा लेना एक प्रक्रिया है। बिना शादी के भी लड़का लड़की रह सकते, पर शादी क्यों करते फिर? वो वो एक प्रक्रिया है जो शास्त्रों में बताइए। तो दीक्षा भी एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम गुरु से हमारा संबंध स्थापित होता है और हम गुरु को भगवान के रूप में स्वीकार करके उनकी गुरु की पूजा करके हम जो है गुरु से दिव्य ज्ञान प्राप्त करते हैं और दिव्य ज्ञान प्राप्त करके दिव्य जीवन को जी करके दिव्य देह को प्राप्त करेंगे, दिव्य धाम को प्राप्त करेंगे हम लोग। तो ये बहुत ही आध्यात्मिक प्रक्रिया है दीक्षा। इसलिए हमारे मंदिर में पहले शिक्षा की प्रक्रिया है। पहले आप आश्रय लें, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ें, एक चार आठ बारह सोलह तक आगे बढ़ें, सारी शिक्षा को ग्रहण करें, उसके पश्चात आप दीक्षा के लिए तैयार हों और दीक्षा लेने के लिए आप दीक्षा ग्रहण करें। तो ये प्रक्रिया होती है। आप सभी को दीक्षा साधारण नहीं है, प्रभुपाद जी ने कृपा करके दे दी है, पूरी दुनिया को दे दी है। कहते हैं कि वैसे तो इस इस युग में हम इतने सौभाग्यशाली हैं कि कृष्ण भगवान का आना ही इस कलयुग में, मतलब कलयुग तो क्या बोलूँ, इस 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 ब्रह्मांड में, इस दुनिया में जहाँ करोड़ों जीवन हम लोग बिता चुके हैं और करोड़ों युगों से हम लोग इस दुनिया में कब से हैं पता नहीं, अनादिकाल से यहाँ पे रहे हैं, तो कृष्ण भगवान का आना ही एक दुर्लभ है। ब्रह्मा जी एक दिन में एक बार आते हैं, अरबों सालों में जो भगवान कृष्ण आते हैं वो अभी पाँच हज़ार साल पहले आए।
चैतन्य महाप्रभु भी अरबों सालों में आते हैं, वो पाँच सौ, पाँच साल पहले आए। और उनके जो सेनापति हैं चैतन्य महाप्रभु के, वो भी पचास साल पहले उन्होंने इस्कॉन की स्थापना की है। और इस समय पर हम लोग इस्कॉन के प्रभुपाद जी के संपर्क में आ गए हैं। कितनी बड़ी कृपा भगवान कृष्ण की हम पे, हमारे ऊपर है, इसका एहसास हमको नहीं है, हमको नहीं है इसका एहसास। यदि इसका हमको एहसास हो जाएगा तो हम लोग डांस करेंगे, क्या कृपा हो गई है हमारे ऊपर। इतनी दुर्लभ चीज, चीज़ हमको मिल गई है। कृष्ण प्रेम की प्राप्ति की प्रक्रिया में हम लोग जुड़ गए हैं कि कृष्ण के लिए हम लोग आ, आ, कृष्ण के प्रिय भक्त बन सकेंगे, हम लोग कृष्ण के साथ रह सकेंगे हम लोग चौबीस घंटे। ऐसी प्रक्रिया में हम लोग जुड़ चुके हैं जो साधारण नहीं है। ये बड़ी कृपा करी है चैतन्य महाप्रभु और प्रभुपाद ने। और कृपा को आप ग्रहण करके, ये कृपा का मतलब यदि हम लोग प्रभुपाद जी कह रहे हैं, कृपा का मतलब क्या है? यदि आप जप करना शुरू कर दिया है, यदि आप प्रसाद लेना शुरू कर दिया, यदि आप पुस्तक भागवतम पढ़ने लग गए हैं, कृपा है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। लेकिन इस कृपा को और प्राप्त करिए, आप लोग जो है शिक्षा दीक्षा की प्रक्रिया में आगे बढ़िए ताकि आप पूर्ण कृपा प्राप्त कर सके और भगवान के धाम इसी जन्म में जा सके। श्रील प्रभुपाद की, श्रीमद् भागवतम की। किसी का कोई प्रश्न है? प्रश्न तो होना चाहिए, एक दो प्रश्न तो होने चाहिए। तो हमने पूरी प्रक्रिया बता दी, इसका मतलब सब लोग भगवान धाम चले जाएंगे? हाँ जी,
एक प्रश्न है, आप अपने संवाद में कह रहे थे कि अगर ज़्यादा प्रश्न लेके जाओगे तो भक्ति में या भाव में नहीं जा पाओगे, भाव के साथ जाओ। लेकिन जब गुरु के पास जाते हैं तब आप ये भी कह रहे हैं कि जिज्ञासु बन के जाओ, मतलब प्रश्न भी होने चाहिए आपके पास। तो ये दोनों मतलब क्या कंट्रोवर्सी?
आप, आप इनके प्रश्न को मैं समझ पा रहा हूँ क्या? आप ऐसा कह रहे हैं कि गुरु के पास जाके प्रश्न, आपने ऐसे बोला कि प्रश्न पूछना भी नहीं चाहिए और पूछना भी चाहिए, ऐसा ऐसा हो गया क्या?
हाँ, मतलब या तो आप भावना से चले जाओ बिना प्रश्न के, कुछ भी मतलब लॉजिक, लॉजिक लेके मत जाओ, तार्किक मत बनो। और दूसरी बात आप कह रहे हैं कि नहीं, जिज्ञासु होना चाहिए और प्रश्नों के साथ मतलब।
देखिए, भगवान कृष्ण गीता में जो चौथे अध्याय का चौंतीसवां श्लोक है, आपका शुभ नाम नरेंद्र जी, जो भगवान कृष्ण ने बोला है, तद विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया।
नरेंद्र।
भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि प्रश्न तो करना है लेकिन विनीत भाव से करना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप देखिए, एक बार प्रभुपाद जी लेक्चर ले रहे थे दिल्ली में, बड़ा पंडाल लगा था, हजारों हजारों लोग बैठे थे, प्रभुपाद जी क्लास ले रहे थे। एक आदमी आ गया, बोला प्रभुपाद जी आप कैसे कह रहे हो कृष्ण पाँच हज़ार साल पहले आए और कृष्ण ने गीता बोली, हम कैसे मान लें, हम कैसे मान लें? बड़ा आर्ग्यूमेंट हो गया, वो खड़ा हो रहा है, प्रश्न पूछ रहा है, कैसे मान लें आपकी बात, कैसे मान लें, हमको तो हमको भरोसा दिलाओ। तो बड़ा आर्ग्यूमेंट चलता रहा, प्रभुपाद जी भी बोलते रहे बोलते रहे, आखिर में कुछ लोगों ने उसको उठा के ले गए बाहर, बोला ये परेशान मत करो, बाहर ले जाओ। प्रभुपाद जी फिर वो जाने के बाद फिर बोला, देखो ये तरीका है, इस तरीके से गीता नहीं समझ सकते।
प्रभुपाद चाहते तो तुरंत ही उसका उत्तर नहीं देते, बात ही नहीं करते। लेकिन प्रभुपाद जी लोगों को बताना भी चाह रहे थे कि इस तरीके से गीता नहीं सीख पाओगे, ये तरीका नहीं है गीता सीखने का। तरीका जो भगवान कृष्ण बता रहे हैं वो बता रहे हैं तद विधि प्रणिपातेन परिप्रश्न सेवया। अर्जुन भी पहले बहुत प्रश्न कर रहा है, मैं तो युद्ध नहीं करूंगा, मैं तो ये नहीं करूंगा, मैं तो वो नहीं करूंगा, मेरे को तो नहीं लड़ना, लड़के क्या करूंगा, ये लोग मर जाएंगे, मर जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा, नहीं तो वैसा हो जाएगा, मेरे को तो नहीं लड़ना है, मैं तो ये धनुष रख देता हूँ, मैं तो युद्ध नहीं करूँगा। फिर भगवान कृष्ण जो उनको लताड़ा है, कैसी बातें कर रहे हो तुम, पंडित समझते हो अपने आप को, बहुत विद्वान समझ रहे हो अपने आप को, सारा ज्ञान झाड़ रहे हो, पर लेकिन तुमको पता है कि ज्ञान क्या है? तो कितने जो राजा खड़े हैं, तुम पहले भी थे, आज भी हैं, और हमेशा रहेंगे, तुम्हें आत्मज्ञान तो है ही नहीं। कैसी बातें कर रहे हो कि ये मैं पढ़, इनको नहीं मारूंगा, मैं संबंधियों को नहीं मारूंगा। ये धर्म युद्ध है, धर्म के लिए युद्ध करना है। हाँ, और धर्म के पिता भगवान कृष्ण वहाँ खड़े हैं, कृष्ण के आदेशों का पालन करना है। तो जब कृष्ण खुद बता रहे हैं कि गीता को समझने के लिए परंपरा में जुड़िए, प्रमाणिक आचार्य जुड़िए, परंपरा चार हैं, पद्म पुराण लिखी है, उसमें प्रभुपाद जी वर्तमान आचार्य हैं, उनकी, उनके पास, प्रभुपाद जी के पास कैसे संपर्क करेंगे? प्रभुपाद जी के शिष्य हैं, उनके संपर्क में आकर के पुस्तकें पढ़िए प्रभुपाद जी की, जैसे कि प्रभुपाद जी की पुस्तक में हम लोग अभी प्रवचन कर रहे हैं, तो पुस्तक में पढ़ के अब इसमें समझ नहीं आ रहा तो आप प्रश्न करिए, दस प्रश्न करिए, बीस करिए, पचास करिए, कोई प्रश्न की कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रश्न नहीं करेंगे उत्तर कहाँ से आएगा? हाँ, प्रभुपाद जी की एक पुस्तक है पूर्ण प्रश्न पूर्ण उत्तर, ऐसे प्रभुपाद जी कितनी कन्वर्जेशन है, हजारों लोगों ने प्रश्न पूछे हैं। प्रश्न तो अभी पूछ सकते हैं, उसमें मना ही नहीं है, प्रश्न पूछने की मनाही नहीं है, प्रश्न करने की प्रक्रिया होती है। एक तो व्यक्ति पूछता है केवल अपने ज्ञान चेक करने के लिए, प्रभु जी देखो कितना आता है, पूछ लेते थोड़ा सा, उसको उत्तर नहीं चाहिए, वो तो चेक करने के लिए पूछना है, वो देख लेते हैं कुछ जानते कि नहीं जानते।
प्रभु जी, मैं इसका वो सारांश बताना चाहूँ।
हाँ
तर्क का जवाब है, कुतर्क का जवाब नहीं। तो भगवान से अगर कोई भी चीज आप क्वेश्चन करते हैं वो तर्कपूर्ण भी है, यानी एक तो होता ही आप एक उनका चेक करने के लिए ले रहे हैं, अगर गुरु से भी बात कर रहे हैं, आई थिंक सो अगर सर का पॉइंट यही हो तो कि तर्क का जवाब दिया जा सकता है। कोई भी जिज्ञासा है उस तर्क के अंदर, तर्क मीन्स कि आप किसी जिज्ञासावश कोई भी चीज पूछ रहे हो, और एक होता है कुतर्क, यानी सामने वाले को नीचा गिराने के लिए या उसको उसकी विद्या को क्षीण बताने के लिए, इस टाइप से अगर क्वेश्चन किया जाए तो आई थिंक सो उसके लिए।
हाँ, तो एक्चुअली में एक साल का समय दिया जाता है दीक्षा के लिए, कम से कम हमारे मंदिर में दो तीन साल की प्रक्रिया है। मैं आपको बताऊं बात, शिक्षा के लिए एक सिस्टम होता है ना, स्कूलों में भी जाते हैं, बच्चा बोले two plus two equal to four, teacher ने बोला, बोला कैसे मान लें, फाइव नहीं होते क्या, थ्री नहीं होते क्या?
आपने चार बोल लिए, मान ले क्या? मानना पड़ता है ना, टीचर बोलेगा तो मानना पड़ेगा। तो वैसे ही एक स्कूल में आप एडमिशन लेते हैं तो एक प्रक्रिया है, तो आपको थोड़ा फेथ तो रखना पड़ेगा। आदो श्रद्धा साधु संगा, श्रद्धा लेकर के आना है, सत्संग करना है, जो सुनेंगे उसको श्रवण करके आत्मसात करना है, तब आप आगे बढ़ेंगे ना। अब पहला बेसिक ही नहीं, एबीसीडी क्लियर नहीं हुआ, अगला कहाँ से सीखेंगे? पहला बेसिक तो क्लियर करें। तो हम लोग कई बार शिक्षा के लिए आ रहे हैं, हम लोग जो लोग शिक्षा श्रद्धा के साथ नहीं है उसे हम लोग, हम लोग भी उनको स्वीकार नहीं करेंगे कि आप प्रभु जी थोड़ा क्लास को डिस्टर्ब नहीं करें, आपसे अलग से बात की जाएगी इस तरीके से। अन्यथा तो आपकी हर प्रश्न का उत्तर रहेगा। हम तो चाहते हैं कि प्रक्रिया में आप एक एक अगले स्तर पे बढ़ें। आप पहले छोटी किताब पढ़ें प्रभुपाद जी की, फिर भगवत गीता पढ़ें, भागवतम पढ़ें। भागवतम बड़ी, बहुत बड़ी पुस्तक है, हम लोग एक एक श्लोक को ही समझने का प्रयास कर रहे हैं, अट्ठारह हज़ार श्लोक हैं। तो बेसिक चीज़ तो क्लियर है हमको। अभी शाम को आज क्लास होती है योगा फॉर हैप्पीनेस की, उसमें आज धर्म के विषय में चर्चा करेंगे, वर्ल्ड रिलीजन। फिर उसमें चर्चा करते हैं हु एम आई, आत्मा क्या है, कर्म क्या है, धर्म क्या है, सब पे चर्चा होती है। आप पहले शाम की क्लास, हम लोग रिकमेंड करते हैं नए लोगों को शाम की क्लास में आए, योगा फॉर हैप्पीनेस में आए। ये भागवतम मुख्यतः उन लोगों के लिए जिन्होंने एटलीस्ट शिक्षा दीक्षा के एक स्तर पर आ चुके हैं, उन लोगों के लिए हम लोग ये चर्चा विशेष रूप से रखते हैं। जी,
जल्दी उठने के है चार बजे उठना चाहते हैं, जैसे पाँच बजे उठना है, साढ़े पाँच बजे, इच्छा है चार बजे उठूं, तो उसके लिए
क्या तो चार उठ के बजे उठ के क्या करोगे आप?
नाम नामस्मरण करेंगे
जप करते हो आप? कितनी माला करते हो?
डेढ़ घंटा रोज।
जप करते हैं हरे कृष्णा का? तो देखिए बैठी मत, थैंक यू. चार उठने का पर्पज होना चाहिए। कोई आदमी ऊपर चार बजे उठ के जॉगिंग पे चला गया, <laughs> चार बजे उठ के छत पे जाके <laughs> समझ रहे हो, वो चार बजे उठने का पर्पज क्लियर होना चाहिए। हम लोग उठने का पर्पज है सुबह चार बजे भगवान की मंगला आरती, साढ़े चार बजे सुबह मंगला आरती किया, हम लोगों को जप करना है। इसमें गुरु का आदेश भी निहित है। प्रभुपाद जी ने मंगला आरती के लिए इतने बोला है कि तुम जो गुरु मंगला नहीं कर रहा है वो तो जीवन में आगे बढ़ ही नहीं सकता, आध्यात्मिक जीवन में। तो गुरु का आदेश को भी इसमें स्वीकार करें कि गुरु का आदेश भी एक जल्दी जगना है। हमारे पास जल्दी उठने का एक कारण नहीं है, कई सारे कारण हैं। प्रभुपाद जी का आदेश है मंगला आरती करने के लिए, जप करने के लिए है, शास्त्र बोल रहे हैं ब्रह्म मुहूर्त का समय बेस्ट है जप करने के लिए, इसलिए हम लोग जग रहे हैं। अब हमको जीवन में यदि पर्पज़ क्लियर हो जाएगा कि हमको भगवान के धाम जाना है, अपने आप जगेंगे, जगना ही है। जल्दी सो जाइए, सोने की समस्या नहीं है, दिन में सो लीजिए, लेकिन सुबह जगना है, समझ रहे हैं? सुबह जगना जरूरी है। आपको नींद पूरी नहीं हो रहा है तो दिन में पूरी करो, रात को पूरी करो, जल्दी सो जाओ, जो भी करना है करो, लेकिन सुबह जगना जरूरी है, कंपलसरी है, उसमें एडजस्टमेंट नहीं कर सकते। सुबह मंगला आरती कंपलसरी, उसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए।
मंगला आरती सबको करना है जो भी आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं। जिसने नहीं की कंगला, जिसने नहीं की मंगला, वो हो जाएगा कंगला, ऐसे ब्रजवासी बोलते हैं ब्रज की भाषा में। तो हमको आध्यात्मिक जीवन में भी कंगला हो रहा है, कंगाल तो पहले ही है, और कितने कंगाल होना है। मनुष्य जीवन मिला है, सुबह जग नहीं रहे, जप नहीं कर रहे, भगवान का आरती नहीं कर रहे, तो हम तो जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने के लिए सुबह उठना अत्यावश्यक है, हर तरीके से फायदेमंद है। Early to rise, early to bed makes a man healthy wealthy wise. अच्छा, हमारा जीवन आगे बढ़ेगा।
दस अपराध
हाँ, दस अपराध तो रोज़ पढ़ते हैं मंदिर में सुबह जप करने से पहले, आपको पढ़ना चाहिए। किसी को याद है दस अपराध? किसी आप में किसी बैठे किसी व्यक्ति को दस अपराध याद है? अब पहली बात तो याद ही नहीं, फिर फॉलो कैसे करेंगे? हाँ, आपको याद दस? बोलिए।
Blaspheme the devotee who have dedicated their life for the propagation of
पहला अपराध है भक्तों की निंदा करना, ठीक है। दूसरा,
Consider
दूसरा क्या है? किसको याद है दूसरा?
the
देवताओं को और भगवान के नाम को समान या भिन्न समझना, ये भी अपराध है। तीसरा,
disobey the
गुरु की अवज्ञा करना। चौथा, वैदिक शास्त्रों को काल्पनिक समझना। पांचवा,
भगवान के नाम पे पाप।
पांचवा क्या है? इमेजिनरी, भगवान के नाम को काल्पनिक समझना, नाम की महिमा को काल्पनिक। छठा क्या है? हाँ, मंडेन इंटरप्रिटेशन, नाम को, नाम का महिमा का मुंडेन इंटरप्रिटेशन, मतलब अपने तरीके से अर्थ निकाल लिया जी, इसका मतलब ये होता है, नाम से ये होता है, उससे ये होता है, इससे बहुत कुछ हो जाएगा। अपना अर्थ नहीं निकालना है, अपना अर्थ अपने अपने तरीके से अर्थ मत निकालो, जो आचार्य जो बोल रहे हैं वही स्वीकार करो, इन मुंडेन इंटरप्रिटेशन नहीं देना है। सातवां क्या है?
Commit sinful activity on
नाम के बल पे अपराध पाप करना। जैसे होता है ना, बड़े आदमी का बेटा, मतलब कोई चिंता नहीं है, बी एम डब्ल्यू किसी को उड़ा दिया तो क्या परवाह है, समझ रहे हो, उसका भी फल मिल गया अभी, बॉम्बे में हो गया था ऐसा रिसेंटली। तो भगवान के भक्त हैं तो हम किस किस बात चिंता है, कुछ भी कर लेंगे तो कल सुबह जप कर लेंगे। हाँ नहीं, भगवान के भक्त हैं तो पाप बिल्कुल नहीं करना है, आपको ज़्यादा कानून फॉलो करना है। वो होती है ना, जैसे माँ अपनी बेटी को ज़्यादा सिखाती है बहू के बजाय, तो वैसे ही भगवान भी अपने भक्तों को ज़्यादा सिखाते हैं, सारे ज्ञान, सारा नियम भक्तों को पालन करना है, गीता अच्छे से पालन करनी है, हमको पाप क्यों करना है? पापों से मुक्त होना है हमको तो। तो पाप भगवान के नाम पे पाप नहीं करना, नाम के बल पे कि आज पाप कर लेते हैं, कल वापस वो भक्त जप कर लेंगे। ये प्रक्रिया नहीं है, ये क्रिश्चियनिटी में होता है कन्फेशन कि वो आज पाप कर लिया, संडे को जाएँगे चर्च में, और संडे एक्चुअली ये चर्च क्रिश्चियनिटी ने बनाया हॉलीडे, चर्च में जाओ संडे को और जाके सारा कन्फेस कर दो फ्राइडे को या संडे संडे को चर्च में जाके। तो ये कन्फेशन वाला सिस्टम नहीं है, पाप नहीं नहीं करना है नाम के बल पे। आठवां क्या है?
फ्रूटफुल एक्टिविटीज़ के लिए
ऑस्पिशियस कर्मकांड। इसको कर्मकांड नहीं समझना कि बहुत पुण्य है प्रभु जी, जप करने से बड़ा पुण्य है ही नहीं, सब स्वर्ग सब मिल जाएगा, सारी दुनिया की धन दौलत मिल जाएगी। ये कोई पुण्य क्रिया नहीं है। इसको पुण्य क्रिया समझना, इसको कर्मकांड का विषय समझना, पंडित जी ने बोला है चार माला जप करने से ये होता है, तो वो उस तरह से नहीं लेना है इसको, ठीक है। ये आठवां अपराध है। नौवां क्या है?
पापी व्यक्ति को भगवान के बारे में।
अश्रद्धालु व्यक्ति को, फेथलेस पर्सन, श्रद्धा नहीं है उसको भगवान के नाम की महिमा नहीं बतानी है। नाम का प्रचार तो करेंगे लेकिन महिमा नहीं बताएँगे कि ओए जप कर लो भगवान के धाम पहुंच जाओगे, गोलोक वृंदावन। बोलेगा ये गोलोक वृंदावन क्या है? अब उसको तो कृष्ण के बारे में नहीं पता, वो गोलोक वृंदावन का बता रहे हैं उसको, नहीं उसको नहीं बताना है। अश्रद्धालु व्यक्ति को भगवान के नाम की महिमा नहीं बतानी है। और दसवां क्या है?
जाप करते समय अटेंशन नहीं रखना और भौतिक एक्टिविटीज़ में बिज़ी नहीं रहना।
हम्म एक तो इनअटेंटिव बोला, न, नाम के टाइम पे ध्यान नहीं है। मधु पंडित प्रभु उस पर बहुत प्रवचन किए हैं। नाम जप करते समय कोई ध्यान नहीं है हमारा, ध्यान तो भटका हुआ है, हमारा मन इतना भटका हुआ है कलयुग में, सुबह कहीं और शाम कहीं और, फिर Instagram, Facebook, Telegram, नोटिफिकेशन, उंगलियां घूमती रहती है, नाचती रहती है मोबाइल के ऊपर, नहीं तो कैसे मन शांत होगा? मन को शांत शुद्ध हो गया तो मन तो भगवान की प्राप्ति तुरंत हो जाए हमको। जितात्मना प्रशांतस्य परमात्मा समाहिता, जिसका मन जीत लिया वो तो भगवान को प्राप्त कर लिया। तो मन जीतना बड़ी चीज़ है। तो मन को जीतने की प्रक्रिया में लगे हुए हम लोग, गुरु के आदेश से माला जप कर रहे हैं। गुरु बोल रहे हैं कि माला जप करते समय केवल माला करो, माला को। और मधु पंडित प्रभु का बहुत प्रवचन है इसके ऊपर कि माला कैसे करनी है, कैसे ध्यान से करनी है, हमारा मन को लगाना है। तो मन क्या है कि मन, हम लोग सुनना क्या है हरे कृष्णा को, और सुनते क्या है हम मन के विचारों को। हरे कृष्णा बोलना है और हरे कृष्णा, लेकिन हम हरे कृष्णा बोलते हैं, सुन कुछ और रहे हैं। आज ये प्रभु जी कब छोड़ेंगे, प्रसाद कब मिलेगा, बहुत लेट कर दिया आज तो। तो मन में भी कुछ विचार चलते रहते हैं, उनको सुनते रहते हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे हरे, प्रसाद में चाहते आज खिचड़ी मिलेगी शायद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। तो मन में विचार चलते रहते हैं, उनको सुन रहे हैं हम लोग। तो मन के विचारों को नहीं सुनना है, केवल हरे कृष्णा बोलना है और हरे कृष्णा सुनना ये प्रक्रिया है। और उसमें ध्यान लगाना बहुत ज़रूरी है। ध्यान नहीं लगाएंगे तो हम लोग सुन नहीं पाएंगे। और ध्यान क्यों नहीं लगा पा रहे हैं? क्योंकि हमारा ध्यान कहाँ है? भौतिक आसक्ति में। हमारा ध्यान है कि अब मेरे को ये ये मिल जाए, वो मिल जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए। तो हम लोगों का ध्यान तो उधर है, इसलिए हमारा भगवान पे ध्यान नहीं लग पाता है। इसलिए आप लेकिन सोचिएगा भगवान हमारे साथ है और क्या चाहिए हमको। जो भगवान का नाम जप करते भगवान हमारे जीवा पे आ जाते हैं, डांस कर रहे हैं और हमको हमको खबर ही नहीं है। इतना ज्ञान तो हो। प्रभुपाद जी क्या बोल रहे हैं? जब करेंगे कृष्ण स्वयं आपके आ जाएंगे आपके पास, जीवा पर नृत्य करेंगे। अब बताओ, कृष्ण आकर के जीवा पर नृत्य कर रहे हैं और हम लोग कुछ और सोच रहे हैं कि ये मेरे को ये मिल जाए, वो मिल जाए। तो दो घंटे कृष्ण के साथ रहो, ये है। कृष्ण को व्यक्तिगत रूप से मानना है। कृष्ण व्यक्तिगत रूप से आ जाते हैं जब जप करते हैं। हमारी समस्या क्या है, हम कृष्ण को व्यक्ति नहीं समझते, समझते भी सुनते भी हैं तो लेकिन समझ नहीं पाते, इसको आत्मसात नहीं कर पाते कि कृष्ण एक व्यक्ति है। कृष्ण होंगे वहाँ बैठे होंगे अपने धाम में, पता नहीं सुनते कि नहीं सुनते। ये मैं जप कर रहा हूँ, इसको कृष्ण सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे? अब आप ही नहीं सुन रहे, कृष्ण तो सुन रहे हैं, आप नहीं सुन रहे। समस्या ये है, कृष्ण तो सुनते हैं और कृष्ण व्यक्तिगत रूप से आते हैं, लेकिन हम लोग उसको व्यक्तिगत रूप से कृष्ण को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। सबसे बड़ा कारण यही है हमारा नहीं ध्यानपूर्वक जप नहीं करने का, कि कृष्ण हैं, कृष्ण के नाम में कृष्ण में कोई अंतर नहीं है, कृष्ण मेरे सामने आ गए हैं, अब कृष्ण सामने बैठे हैं और मेरा ध्यान नहीं है उन पे ऊपर, तो कृष्ण को अच्छा नहीं लगेगा ना। इसलिए जब दुनिया की सबसे बड़ी एक्टिविटी है, सबसे बड़ा काम कर रहा हूँ मैं, सारे वेदों का सार यही है, हाँ, और दुनिया का सबसे बड़ा कर्म यही है, सबसे बड़ा आध्यात्मिक कार्य मैं कर रहा हूँ, भगवान का नाम जप, इसमें मुझे पूरे ध्यान से, पूरे प्रेम से, पूरी भक्ति से करना है, कृष्ण इससे बहुत प्रसन्न होंगे।
तो मन को कंट्रोल कैसे करें?
तो मन को कंट्रोल करने के लिए जप करना है, यही तरीका है। और क्या है कलयुग में? हरे नाम एव केवलम, केवल हरि नाम, और क्या प्रक्रिया है? मन सो मन को जीत पाना बड़े बड़े योगियों के लिए मुश्किल नहीं है। बड़े बड़े कर्म योगी, ध्यान योगी, ज्ञान योगी कंट्रोल नहीं कर पा रहे मन को, मुश्किल है। अर्जुन बोल रहा है मैं हवा को रोक सकता हूँ लेकिन मन को नहीं रोक सकता। लेकिन मन को कौन रोक सकता है? जो केवल कृष्ण के अंदर मन लगा लिया। सवई मना कृष्ण पदारविंद्यो, कृष्ण के चरण में। और कृष्ण के चरण क्या है? ये ये जप।
प्रभुपाद जी कहते हैं कि ये जो माला कर रहे हो ना, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ऐसे ये मंत्र, एक एक मंत्र जो है आप बोल रहे हैं, जो मोती है, बोलो ये कृष्ण को चरण को पकड़ लिया आपने, एक मोती को, और कृष्ण के चरण में, कृष्ण के कान में, या कृष्ण को सुनाओ आप, मोती को सुनाओ, या अपने आप को सुनाओ, अपने मन को सुनाओ, मैं कृष्ण का नाम का जप कर रहा हूँ, कृष्ण मेरे सामने है, कृष्ण के चरण मैंने पकड़ लिए हैं, कृष्ण के चरणों में फूल चढ़ा रहा हूँ, मैं प्रेम भक्ति चढ़ा रहा हूँ, भक्ति से मैं एक एक नाम का जप कर रहा हूँ, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। कृष्ण सुनेंगे इसको, तो कृष्ण में ध्यान मग्न चित्त हो गए ना, बस बस फिर तो हमारा मन तो फिर एक बार मन ट्रेंड हो गया ना, ट्रेनिंग की प्रॉब्लम है। वो मी एंड माई माइंड का वीडियो देखा होगा आपने, शुरू में ट्रेंड नहीं था, वो इधर उधर भग रहा था, एक बार ट्रेनिंग हो गया तो फिर तो पकड़ के मन ही मारेगा आपको, अरे कहाँ जा रहे हो इधर उधर, माला करो, क्या कर रहे हो, प्रसाद लो, जप करो। मन की ट्रेनिंग ज़रूरी है, अब ट्रेनिंग नहीं हुई है इसलिए मन भग रहा है, ट्रेनिंग कर दो, हैबिट बना लो, फिर मन लग जाएगा उसमें। ठीक है, अनाउंसमेंट्स हैं आप लोगों के लिए कि मंदिर में आश्रय प्रक्रिया के अंतर्गत इस 31 जुलाई तक आश्रय के फॉर्म निकाल दिए गए हैं। कृपा करके आप लोग फॉर्म भर दीजिए। 6 अक्टूबर को आश्रय रहेगा, किताब पढ़ लीजिए, एग्ज़ाम दे दीजिए अगले महीने में। अभी 28 जुलाई से एग्ज़ाम भी शुरू हो रही है, अगले संडे से एग्ज़ाम दीजिए और आश्रय लीजिए आप। स्टेप बाय स्टेप, एक का शुरू करो, 4 8 12 16 तक जाना है। सबको इसका ठानना है कि मैं 16 तक लूँ और फिर दीक्षा लूँ प्रभुपाद जी की। इस प्रक्रिया में सबको जुड़ना है। आप सबसे निवेदन रहेगा, तब तो आप भक्ति में सिस्टमेटिकली आगे बढ़ पाएंगे। नहीं तो कहेंगे प्रभु जी हम तो कई सालों से आ रहे हैं, हमने तो ये सारे नियम तो पालन कर रहे हैं, लेकिन प्रभु जी हम ये कह रहे हैं कि आप दीक्षा क्यों नहीं ले रहे हैं? बोला प्रभु जी गुरु तो बना रखे हैं पहले से, या फिर हम लोग गुरु तो अभी सोच रहे हैं किसको बनाएं। ये सोचने क्या बात है, जब पूरा दुनिया जानती है कि प्रभुपाद जी गुरु हैं, प्रभुपाद जी ने पूरी दुनिया को भक्त बना दिया, तो प्रभुपाद जी की ऋत्विक परंपरा में हम लोग जुड़ करके प्रभुपाद जी का डायरेक्ट ऑर्डर है कि मेरे बिहाफ पे दीक्षा होगी और कोई गुरु नहीं है। कम से कम इस्कॉन जैसा, जैसा हमारा कन्फ्यूजन तो नहीं है कि आज गुरु बदलो, कल दूसरा गुरु बदलो, गुरु सस्पेंड हो गया, गुरु चला गया, गुरु भाग गया, गुरु ये हो गया, ये सब समस्या तो नहीं है। कम से कम गुरु हमेशा बैठे हैं मंदिर में, कहीं जा नहीं रहे हैं। गुरु किताब सामने है, उनके प्रवचन सामने है, पुस्तक सामने है, गुरु जी बैठे हैं, काहे को चिंता कर रहे हैं, दीक्षा क्यों नहीं ले रहे हैं? और हम लोग दीक्षा वैसे हम भी चेक करके देंगे ना, आप 2-4 साल 5 साल भी रह गए तो अब शिक्षा जब तक पूरी नहीं हो जाएगी तब तक हम दीक्षा नहीं देंगे। आप प्रभुपाद जी की पूरी शिक्षा लो फिर दीक्षा लो, और दीक्षा का मतलब प्रभुपाद जी की शिक्षा का पालन करना है। ठीक है, हरे कृष्णा, श्रील प्रभुपाद की।